सरकारी अस्पताल रादोर में आज यो सुवक्त अफ्रात अफ्री का माहूल बन गया जब अस्पताल परीसर में ही एक महला की डिलीवरी हो गई भीशन गर्मी के बीच अस्पताल परीसर में हुई डिलीवरी में बच्चे की भी मौत हो गई महिला की परीजनों ने स्वास्ते कर्मियों पर उनके साथ धक कमुकी करने की आरूप लगाए हैं दरसल आज छोटा बांस गाउं की एक गर्वती महिला को जब पेट में दर्थ की शिकायत हुई तो परीजन उसे सरकारी अस्पताल में लेकर पहुंचे जहां डॉक्टर्स ने महिला का अल्टरसांट करवानी के लिए कहा लेकिन इसी दोरान महिला का दर्थ जादा बढ़ने पर परीजन उसे डिलिवरी हट के पास लेकर पहुंचे आरूप है कि जब महिला की परीजन उसे डिलिवरी के लिए अंदर ले जा रहे थे तो वहाँ मौजूद एक महिला स्वास्ते कर्मी निरून के साथ धक्का मुक्की की जसके बाद वो गर्वती को लेकर अस्पताल से जाने लगी तबी महिला की डिलीवरी अस्पताल परीसर में ही हो गई बाद में महिला के डिलेवरी होने की सूचना पर अस्पताल प्रश्यासन के हाथ पाउं फूल गए और जच्चा बच्चा को लेकर वाड में पहुंचे लेकिन तब तक बच्चे की मौत हो चुकी थी पूस्की साथ किसे मारे मुट्के इसी मैडम ने नर्स ने बाहर गेरी अकाम बाहर ले जोग जन्देशों वहां ब्याकत हो गया गेट भाई कपड़े की तुनी देविने ऐसा ऐसा सामने कजी देखा या सास आई विका बढ़े मारे गिलवास नहीं कर्वाने हो चाहिए बच् पूसे प्रशाइन से उसको अटेंड कर रहे थी तो जो पता लगाया और देखाया विए उसमें यह कि अंदर जाने को पर दिक्कत हो रही है तो इसको अल्टरसांड अपने लिखा था फिछले महीं नौचार में ने गराया तो यह इस बास के इसकर दिए कि मेरा इसको अल्टरसांड डिखा जो है लेकिन जब करान ही जाती गेट के उपर ही जो है इसकी डिलिवरी हो गई है उसको आप धके नहीं कह सकते है उसमें यह है कि जैसे जो पेशंट अल्रडी दिक्कत में है और बचे ने लेटरी पास करके पेट के अंदर और जो स्टाफ निस अम महिला की परिजन लापरवास स्वास्ते विभाग के इंगरमचारियों के खिलाफ कारवाई की मांग कर रहे हैं बियो रिपोर्ट रादोर टाइम्स